विपक्षी एकता की शुरुआत bihar के मुखिया nitish kumar ने की, लेकिन अब उनसे कोई कुछ I.N.D.I.A गठबंधन को लेकर सवाल नहीं करता है, उनकी बातें अब नहीं कोई सुनता है। नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं news4Nation. ये हमारा कहना नहीं है, ये राजनीतिक गलियारों से निकलकर सामने आ रही है खबर। आपको बताते चले कि I.N.D.I.A गठबंधन की तीसरी बैठक मुंबई में हुई। पहली बैठक राजधानी patna में हुई थी, दूसरी बैठक बेंगलुरु में हुई और तीसरी बैठक महाराष्ट्र यानी कि मुंबई में हुई। पहली बैठक में bihar के सीएम मुख्यमंत्री nitish kumar ने विपक्ष को एक साथ किया, सबको एकजुट किया और सबको एक साथ लाकर खड़ा कर दिया। उनसे लगातार ये सवाल किया जा रहा था कि क्या विपक्ष की तरफ से cm nitish kumar पीएम के कैंडिडेट हो सकते हैं। इस पर nitish kumar ने साफ-साफ इनकार किया। उन्होंने कहा कि मुझे प्रधानमंत्री बनने का कोई शौक नहीं है, कोई इच्छा नहीं है मेरी, मैं सिर्फ और सिर्फ विपक्ष को एक साथ करना चाहता हूं ताकि 2024 में बीजेपी को मैं सत्ता से बाहर कर सकूं। वहीं अब आपको बता दें कि जहां एक तरफ I.N.D.I.A गठबंधन के जितने दल हैं और खास करके कांग्रेस अब राहुल गांधी के पीएम बनने को लेकर कहीं ना कहीं समर्थन करते हुए भी नजर आ रहे हैं। किसी को भी अब कोई आपत्ति नहीं है कि राहुल गांधी पीएम फेस के अगर कैंडिडेट बने तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। जहां एक तरफ अब राजनीतिक गलियारों से ये निकलकर खबर सामने आ रही है कि Lalu Prasad Yadav ने कहीं ना कहीं nitish kumar को पूरी तरीके से फंसा लिया है। आश्चर्य की बात तो ये है कि जिस nitish kumar ने विपक्षी एकता की जमीन को तैयार किया, अब विपक्षी गठबंधन I.N.D.I.A में उन्हें पूछने वाला कोई नहीं है। साल 2025 में bihar के सीएम की कुर्सी छोड़ने का उन्होंने पहले ऐलान किया, फिर पीएम फेस की मारामारी से उन्होंने अपने को अलग कर लिया और अब उनकी हालत ये है कि अब वो एक संयोजक पद के लिए तरस रहे हैं। आरजेडी सुप्रीमो Lalu Prasad Yadav kidney transplant के बाद पहली बार patna में इस साल 23 जून को ही विपक्षी बैठक में नमूनेदार हुए थे। तब से वो अभी तक विपक्षी गठबंधन की 3 बैठक में शिरकत कर चुके हैं। दो बार राहुल गांधी को मटन की पार्टी भी दे चुके हैं। अब राहुल मटन के साथ राजनीति की नीति के गुर भी Lalu Yadav से सीख रहे हैं। उस लालू से वे ट्रेनिंग ले रहे हैं जो कमोबेशन डेढ़ दशक में राजनीतिक से बाहर चल रहे हैं। चारा घोटाला में सजायाफ्ता, उम्र भी ढलान पर है, कई तरह की बीमारियों से वो जूझ रहे हैं। जहां एक तरफ Lalu Yadav और राहुल गांधी लगातार एक दूसरे से मुलाकात कर रहे हैं, एक दूसरे के साथ मटन पार्टी करते हुए नजर आ रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ bihar के cm nitish kumar, जिन्होंने विपक्षी गठबंधन की नींव रखी, जिन्होंने विपक्षी गठबंधन की कहें तो शुरुआत की, हर राज्य में जाकर बड़े-बड़े नेताओं से मुलाकात की, सबको एक साथ की। और आज वही nitish kumar की ना तो I.N.D.I.A गठबंधन में कोई सुनने वाला है और एक संयोजक बनने को भी वो तरसते हुए नजर आ रहे हैं। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। तमाम खबरों के लिए देखते रहे News4Nation।